सथ श्रीयकार मैं कुर्जोदकौर तोड़ा सारें दा पंजाब स्टोरी चैनल दे बहुत-बहुत स्वागत करती हैं चैनल लाइक, कॉमेंट, सब्सक्राइब चुरूर करें ते एसनू अपने दोस्तां रिष्टेदारां बेच शेर करना ना पुलड़ा अज जो कहाणिया सी, तोड़े सारें के पेश करन जा रहे हैं, उस दा सिरलेक है, बाबल तेरा पुन्न होगे तकरीवन 20 साल हो गए हन गगनप्रीत नों इंगलेंड गया, गगनप्रीत चैनी की मेरी वड़ी पैंड, मेरे नाव तिन साल वड़ी होंदे बावजूद भी मैं कदे पैंड जा दीदी नहीं सी कहा, सोको उसनों अद्दा ना, गग कहके ही बुलाउंदा हां अते यो तिन साल छोटा होंदे बावजूद मेरा ना नहीं लेंदी सोगूद, वीरे कहके साद दी है इस कल्दा है सास शायद मेनों अज भी ना होया हूंदा, जे इंगलेंड तो परते हाकम सिंग ने उस दा हाल ना दस्या हूंदा उसने गली ये जही दसी सी कि मैं अपने आपनों हवा विच लटकिया मैसूज कर रहा सा मैं कर भी की सकदा सी सिपाई, छटपटावन तो सोच्चांधी डोंगी जिलन विच फस गया मेरे पिता जी ओदो नेडले पिंट दे सरकारी हाई स्कूल विच मास्टर सान दाते हन की पिता जी ने बड़ी मुश्किल ना अपनी पड़ाई पूरी की थी उस विड़े पिंट दा सब्तो नेडे दा स्कूल वी दस किलोमेटर दूर सी साधन कोई है नही सी जिस कारनों मनों पैदल ही ये रस्ता तै करना पैंदा पिताजी तिन पैणा दे इकलोकते प्रासान कर्दी गरीबी कार्ण खर्चिवलो हाथ हमेशा ही तांगरेंदा पड़ाई विच होश्यार हों गान पिताजी पड़ाई पूरी करके मास्टर लग गए तिन पैणा दे व्यातों मुगरो पिताजी दा व्या होया ता मेरी मान मेरी दादी ने दुद्धी न हों ते पुत्ती फलन दिया असी साथतीया सारे नुँ आसी की हुन इस कार विच पुत्ता दी जोडी चरूर खेटेगी मेरी पुवा ने ता हों वाले मुद्धे दा नाबी पहला ही चोन लेया सी उन्ना दिना विच पिंड राशन डिपू खुलेया सी जिस्दे काड़ बान रहे सान पुवा ने हों वाले बच्चे दा नाग गगन प्रीज सिंग लिखवा देता पर जदो मेरी पैन ने जनम लेया ता सारे यां दे चेरे उतर गए सान कोई भी उसनों जीया यां कहन नों त्यार नहीं सी मेरी यां पुवा ता कहन दे बहुत रोहिया सान मेरे पिता जी वीपा में खुश्टा नहीं सान पर उपरों ओ मैसूस नहीं सी होंदन दे मेरी मा दे हत्वी उस दिन गुरुआं दी फोटो गे जोड़ गय सान मेरा जनम होया ता करविच जिमें खेडा आ गया पहला ता कदे मैं मैसूस नहीं सी किता पर आज मिननू अपनी पैन दी शकल बड़ी ही मसूम जही लग रही सी साब गुज चुप चाप साय जान वाड़ी मेरा लाड प्यार ना सोबा अखड हो गया मैं हर विले उसना लड़ दा वड़ी होंदे वावा जूद भी उसनों कुट दन दा जेव शिकायत वी लोंदी ता उल्टा उसनों ही चिर्का पैन दिया मेरी माँ आखडी सिर सडिये क्योंनी मुंडेनू देख चर दी नहीं तेरे पंज सत प्राय एकको एकता तेरा प्राय विचारा थोड़ा गरम होन तो मगरो मेरी माँ दा मान जी में पसीच जानता फिरो प्यार नाल समुसम जोंगी पुत्त लड़या ना कर वीर नाल नई ताइन ने तेरा संदारा लेके नहीं आया करना नाले पाबबाजी गेर दास करया कर कि बाबबाजी एक वीर होर दे देव नाले एननु वीर कहके सद्याकार शायद महराज पुल जावे होर किते साड़े कार पीडी तोर पए अग्गे तेरा प्योंकल्ला सी मेरी मादे हत अपने आप ही जोड़ जान दे गगन प्रीतले ये जिमें इमते हान दी कड़ी सी ओ खाली खाली एक खानान मेरे वाल चाक दी ओ जिमें वजपन वेची ही अपना हासा गवावेटी सी जाद वी सोच दी मेरे वारे ही सोच दी अपने निके पैर ते गिली मिती थप दी ते कैंदी वीरे तेरे लिए कर बढ़नी हां ते फिर ओ मेरा ना ही पुल लगई जद भी बलाउंदी वीरे आख के ही बलाउंदी जियों जियों असी वड़े होई जा रहे हैं सांग तो सब कुछ जिमें रवाइती होई जा रहा सी पेंड़ दे स्कूल ही पड़ाई कार रहे सी गगण प्रीत दस पड़के वेल्डी हो गई सी मेरी पुआ उसली इक रिष्टा लेके आई पर पिता जी नू ओ पसंद नहीं सी पिता जी गगण नू बहुत प्यार कर दे सान ओ चौंदे सान की गगण किसे अमीर कार व्याई जावे जड़ियां तंगियां तुर्षियां उसने देखनें सान ओ अग्गो ना देखाई पैन ने कर दा सारा कम समाल दे आजी चाडू लाके वेली हुंदी ता रोटी टुक दे आ हार लग जांदी दो मच्चा साम समाल आते ता आरा चोन दा काम भी बड़ी जिम्मे वारी नल करती दास पंत्रां दिना मगरो गोहा पोच्चा फेर ना मुंदा ता एवी काम ओही करती उसने कदेवी मठे बाट ने सी पाई कुछ चेर मगरो पिता जी दे चेरे दी रोणक विखाई देन लग्गी गगन ले मुंडे दी एक दस पाई के जोकी इंगलेंड विच रहन्दा सी पिता जी दे नाली एक ज्यानी मास्टर सी हाकम सी उस्ती साली इंगलेंड रहन्दी सी जिस्ते मुंडे दी ओ गल कर रहा सी किन्ना चर पुच पुचाई चाल्दी रही मुंडा पिता जी नो पसंद आ गया सी पर अर्चन ए सी कि मुंडा एदर ओं त्यार नहीं सी पिता जी ये रिष्टा छदना नहीं संचोंदे हर मा बाप अपनी उलाद दा पला सोचता है पिता जी दी सोच भी एही सी कि गगन इंगलेंड जाके राज करेगी आखीर फैसला एह होया कि मुंडे दी फोटो ना लामा देखे ही व्यान संपूर्ण किता जावे एही सोच के मुंडे वाड़यान असी हां कर देती इस अजीव तरह दे व्यादा देन पक्का कर देता गया व्यातो एक देन पहलना कुडियां गीत कौन वेठियां पुडियां ने सुहाग चेड़या देमी वेवब लावोस करे जित्ते दरची सी वेपट जित्ते काडत कडे सुने आरनित लामा हार शिंगार वेवाब बुल तेरा पुन होवे मेरी या नजरा पुडियां चे करी बैठी पैनते पई ता वो हमेशा वांगी सहज वस्ता विच बैठी सी ना कोई खुशी ना कोई गाम उस दी मसूम जई सूर्थ देखके मेरा मान पर आया उस दिन वो पहली वार में नो वड़ी वड़ी लगी सी अगले दिन उस दव्या हरिंदर सिंग और हैरी दी फोटो नार कर दता हैरी दी फोटो नार ही गगन प्रीदे पिंडदे गुर्द्वारे विच फेरे होय सान ते मत्था टेक ते फेर कार वापस आ गई सारे रिष्टेदार पैंडी किसमते रश्क कर रह सान छे मीने भी जान बात गगन नुबीजा मिलेया पिता जी सामने एक समस्या होरान खडी हुई जेडे थोड़े बहुत पैसे सान ओता व्याते खर्चो चुके सान हुन जहाजी टेक्ट दा प्रवांत करना मुश्किल हो गया सी जाद उदा अर्मंग्यां भी प्रवांत ना होया तब पिता जी दा चेरा गंबीर हो गया आज उन्ना नुँ अपनी तन खावी बहुत थोड़ी मैसूस हो रही सी काफी सोच विचार मगरों पिता जी ने सज्जर सुई माज वेचन दा फैसला कर लेया माज दे चंगे पैसे वट्टे गए पूरे चार हजार पिंडदे ही एक व्यक्ती जांग सिंग ने इस्ता मुल पाया थे जांग सिंग माज खोलन आया ता पिता जी बोले चाचा संगलता अवदा लेयोंदा पिता जी दी गल सुणके जांग सिंग हस पया मका मास्टरा जर माज ही वेचती ता हूं संगल संगल की करने सूग उसने अपनी गल अदूरी ही चाड़ दती पिता जी भी हास पये ते माज़दा संगल खोल के जांग सिंग दे हाथ फड़ा दता गगन प्रीत कंदो ली कोल खड़ी देख रही सी किन्ने प्यारा नार पाली सी ए चोटी उसने मैं देख्या जेमें दो हंचु उस दियां अक्खा विची आटक गए हून फिरो दिन भी आ गया जिस दिन सानों बहुत उड़ीक सी गगन प्रीत नों जहाँ चड़ा असी सुर्खरू होगे बैठ गए महिने को मगरो गगन प्रीत दी चिथी आई जिस विच उसने लिख्या सी कि हुनों बहुत खुश है उसनों कारवार चंगा मिल गया है चिथी पड़के साड़े ते जे में एक खेडा आ गया पिता जी भी खुश सन जे में आचो सारा बोजला के सुर्खरू होगे हून मैं दसमी पास कार लई सी अगो अपनी जिन्दगी दे राहा दे चोंड कार लई पिता जी ने मेंनों खोल दे दिती सी मैं आर्ट दा कोर्स करना चोंडा सी जिस कार मुनना मिन चंडी गड़ दे आर्ट सकाल्ज विच दाखल करवा दता ते मैं होस्तल विच रहायश कर लई गे मैं जदो वी पिंट डाउंदा तक गगन प्रीदी चिथी आई हूनदी चिथी विच उसने ही लिखिया हूनदा कि यो बहुत खुश है पर नमी चिथी दा कार पहली चिथी नावों हमेशा छोटा ही हूनदा मैं चिथी विच उन्ना नो एकदर आउनवारे लिखता पर उसने हमेशा ही कोई ना कोई बहान ना बनाया हूनदा कदे कामदा जोर है ते कदे किते कुम्बन जा रहे हैं फिर चिथी और दीवी काफी उड़ी करनी पैंदी दो कुछ साल मुगरो पता लग गया कि उन्ना देकार कुडी ने जनम लेया है मेरी मां दे हक फिर तो अरदास दे ले उठ गई हे सच्चे पाशा उसनों एक लाल बक्ष अपनी पैंड प्रती मेरा मूँ बदा ही जा रहा सी दिल करदा सी की इक वारो इदर आ जावे उसता करवाड़ा विखन दी वी इच्छा सी चंडी गण उंदे में कई वारो उसनों फोन करन वारे सुचिया पर इन्ने वाद पैसे नहीं सन उंदे की फोन जा सके पर एक वार में मन विच्टार ही लेया की फोन जुरूर करना है फोन वी गगन प्रीच नहीं ही चुक गया मैं हजे सिर्फ हाल चाली पुछ रहा सी की उसमें ही कहके फोन रखवा देता की तेरा बिल बहुत बढ़ जावेगा समा बीसता गया मैं डिपलोमा करके अफ़दा अखवार दे दफ्तर विच बता और आसिस्टेंट नियुक्त हो गया इसे दोरान पैंदे कार एक होर खुडी आ गई पिता जी उन मेरा व्या कर देना जोंदे सन उन्ना ने एक खुडी पसंद करके मेरे व्यादा देन तर दता गगन प्रीच नों पड़ी ता की दना चट्थी लिगी कि उ व्यादे देन जरूर राण पर ओ न आ आई उसदी वदाई दी चट्थी ते एक सो एक पॉंड शगन वजो आ गई सारे आंदे मन परे हुए सन खुशी नाड़ो दासी वदेरे हावी सी दिल कर दासी की वदेर आ जाएं जां असी उड़ के उदर चले जाईए पर मजबूरी राह रोपकी खड़ी सी ब्यान मुझे छे मीने हुए सन की एक हाथ सा बापर गया पिता जीदा देलदा दोरा पैंकार मौत हो गई से गगन वभी तार दे दिती पोग दो हफते को मगरोज दी चिठी आई जिस विच उसने अफसोस किता ते नाड़ी लिखिया जल्दी ही ओन दी कोशिश कर रहे हैं चार को में इने होर बीत गए जदो गगन दी चिठी आई ओ सर्फ एक हाथे लिए आ रही है चिठी पढ़के खुशी भी वही ते हरानी भी होई कि आखिरों इकल्दी के वहा रही है कि उस पलेमान स्कुल एक हाथे दा भी समा नहीं पंद्रा दिना मुगरों गगन एकल्ली आई मैं उसनों देख के हिरान हो गया ओ तर लग दी ही नहीं सी इंगलेंड तो आई इस तरह जिमें इतरों ही गई सी उसे तरह साध मुराग सी ओ पिता जीनु जार करके रोंदी रही ओ अपने परिवार वारे दस्थन लगी ओ मेनु दस रही सी की तेरा जीच्चा सुबा था बहुत वधिया है ते ओ बच्चे नों भी बहुत प्यार कर दे हन होन बच्चे भी उन्ना विनवान नों त्यार नहीं सी हुई साड़ा भी हर वक्त फिकर कर दे सन पर काम बहुता होन कार चिठी नहीं लेख सकते कनेटा होन देता चिता नों भी बलालन दे पर अंगलेंड विच सद नहीं सी सकते उस दियां इगल्ना सुनके साड़े दिलनों बहुत तरवासा रहा सी एक हफते मगरो गगन बापस चली गई उस तो बाद उस दियां एक दो होर चिठी आईयां ते फिर चिठी ओने भी बंद हो गई साड़े दिलनों इतरवासी की चलो वो अपने कार खोश है आज हाकम सिंग मिलना आया ता गल्ड होर ही वान गई हाकम सिंग किसे त्रीके नाल इंगलेंड चला गया सी असी उचेच नाल उस दा स्वागत कर रहे सा क्योंकि गगन दा रिष्टा इसे नहीं करवाया सी असी उनना दा हाल चाल पुछेया ता ओ बोलेया कादा हाल मैता आप शरम दा मारया तो अड़ेवल अंदा ही नहीं पर फिर सोचेया मास्टर जी दाव सोस वीता करना है नाले पाई तुसी भी जेडी लांत दे देओ आकर गल्डी ता मेरे तो होई है जड़ा मैं बिना सोचे समझे मास्टर जी नूर एक पोटो नडव्या करना मजबूर किता सी हाकम सिंधी गालसानू समझ ना आई पाई साग केडी गल्ती तुस्ता पुन्न किता है जड़ा एहुजा साकरा है मेरी माने उत्तर दिता कानों पैन तो अड़ी कुडी ने ता मिन्नू मना किता सी की नाद सी पर मिथो रही नी होया तो अड़ी कुडी थोड़ी एक गउ है गउ पापी ने उधी कोई कदर नी पाई ते मिथो होनो दा दुख वोर वेख्यान जान दा हाकम सिंग जिमें नमोशी ना मरेया जा रहा सी पर गलतां दसो विच्चों की है मेरी माने पोखत चिंता विच्च पुछ या उस पापी ने तेनल साल मुगरोही तलाक देदता सी पता नी विचारी ने किन्दी अखी होके कुडियां पाडियाने आंधी विसी मेरे बाबा अपनू पता लग गया ताउता होंके नाली मार जान गे इस तो गे हाकम सिंग ने की कहा मेंनों नहीं पता मेरे सिर्नों को मेरा गई दिल करदा सी उड़के पैन को चला जाना पर जान ही से सकदा एक अच्च भी जही नाले द्रोव ज़को मरिया सी की करा ते की ना करा मेनों कुछ भी समझ नहीं आई हाँ मैं उसनों एक फोन ता कर सकदा है ए सोच ओंदिया ही में नाल दे शहर वाल चल पया पी सियू तो नंबर मलाया ता फोन गगन नहीं चुकिया मेरी यवाज पैंचान द्याहियो बोली हाँ वीरे की गल है गुग तु अपना हाल दास कि द्दा मेरा हाल वदिया मैं थे बहुत खुश है मेरी सोखा के आक सानु हाकम सिंग ने साब कुछ दास दिता है मेरी गल सुन के कुछ देरो चुप रही क्योंकि एक हाँका जी में हवा विचताया दा मेरे वल्लाया वीरे जो होना सी हो गया मा नुं दलासा देवी तु ता हत जोड़िया करदी सी रब्बा एक वीर हों दे जे तेरे होर वीर हुन दे ता भी की कर लें दे मैं तो होर बोल लिया ना गया मेननों ओ दिन याड आया जिस दिन पिता जी ने माझज विची सी मेननों देशिया जी में की बोल रही है इको वाजबूंच के दमाग नू चड़ रही सी मैं खोशान वीरे मैं बहुत खोशान मैं बहुत खोशान था देख एक कहानी जो की दविंदर सिंग से खादी लिखी होई है जो तुसी हुने हुने सुन रही सी